ASSALAMALAIKUM MY FRIENDS. Guys, एक बहुत ही अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट हुआ है US में, अ, जिसमें तेलंगाना के दो STUDENTS की मौत हुई है। अ, ये तमाम लोग जो है STUDENTS थे जो, अ, यहाँ से गए थे मास्टर्स परस्यू करने, और कुल मिलाकर, अ, जो बताया गया है, जो इन्फॉर्मेशन हमने कलेक्ट की है, उसमें पांच STUDENTS थे एक कार में जो ट्रैवल कर रहे थे, अ, Illinois में। अ, Illinois, अ, Route 3 Union County के पास ये ACCIDENT हुआ है दोस्तों। अ, ये STUDENTS अपने रास्ते पर ठीक ही जा रहे थे, अ, ऐसा तो पता चला है, मगर एक अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट हुआ वहाँ पे, अ, जिसमें कि एक OPPOSITE DIRECTION में कार आकर इन्हें, अ, मतलब कोलाइड कर गई। जो कार चलाने वाले थे वो एक लेडी थी जिनका नाम Marie A.MEUNIER बताया जा रहा है। वो एक लेडी थी जिसमें दोनों की कार कोलाइड हुई, वो सेंटर लाइन क्रॉस की एंड विद हाई स्पीड जाकर फ्रंट ऑफ द, अ, ये STUDENTS की कार पर टकरा गई, जिसमें कि एक बहुत भयानक कोलिजन हुआ है और जिसमें टू STUDENTS और ये OPPOSITE जो ड्राइवर थी, अ, ये लेडी जो चला रही थी, उनकी भी मौत हो गई और इनकी भी मौत हुई। ये, अ, ACCIDENT हुआ है, अ, Illinois Route 3 Union County ये जगह का बताया गया है, अ, जिसमें गलती तो ऐसा लग रहा है, मतलब जब हम पढ़ रहे थे तो गलती तो ऐसा लग रहा है कि लेडी बहुत स्पीड में आके लोग पर क्रैश करी थी, ये अपनी जगह ठीक ही जा रहे थे। ये इंसिडेंट 4:15 A M E S T बताया गया है। ये थर्सडे के दिन हुआ है दोस्तों, यानी ये जो थर्सडे पास हुआ उस दिन हुआ है। हमें ख़बर तो अभी मिली थी तो हम आपको एक्सप्रेस कर रहे हैं। पहले तो हम लोग, अ, बहुत CONDOLENCES शेयर करते हैं FAMILY MEMBERS के साथ, अ, जिनके बच्चों के साथ ये अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट हुआ है। और बाकी जो स्टूडेंट, अ, अ, ट्रैवल कर रहे थे इसमें जो पीछे बैठे हुए भी थे, तो वो लोग लाइफ थ्रेटनिंग सिचुएशन में हैं। हम लोग को उनके साथ, अ, अ, बहुत अपना हमारी दुआएं उनके साथ हैं कि वो लोग बचें। और जो STUDENTS, अ, जो, अ, ये हादसे में मारे गए हैं उनका नाम वंशी कृष्णा बताया गया है, जो एक बैचुपल्ली इलाका यहाँ पर, अ, तेलंगाना में बैचुपल्ली इलाका है, तो वहाँ से बिलोंग करते थे वंशी कृष्णा, जो CSE, अ, डिपार्टमेंट के थे, जो पढ़ाई करने गए थे मास्टर्स, अ, सदर्न, अ, Illinois यूनिवर्सिटी ये STUDENTS बिलोंग करते थे। और दूसरे स्टूडेंट का नाम पवन स्वर्णा बताया गया है, जो खम्मम से बिलोंग करते थे दोस्तों। ये तमाम STUDENTS, अ, जो है सदर्न, अ, Illinois यूनिवर्सिटी से बिलोंग, कार्बनडेल जो जिसे कहा जाता है, ये वहाँ के यूनिवर्सिटी के थे और इनको आइडेंटिफाई भी कर लिया गया है वहाँ के चांसलर ऑस्टिन लेन ने। तो दोस्तों ये अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट हुआ है, अ, कहते हुए तो बहुत ज़्यादा दुख हो रहा है, लेकिन ये हो चुका है दोस्तों। हमारे दो, अ, जो जेम्स थे वो चले गए हैं और, अ, जो वंशी कृष्णा और पवन स्वर्णा और बाकी तीन की हालत बहुत ज़्यादा नाजुक बताई जा रही है दोस्तों।
तो ये मालूम हुआ है कि यूनिवर्सिटी के जो लोग हैं, अथॉरिटीज़ है, वो फैमिली के कांटेक्ट में हैं और जल्द से जल्द जो भी इंतज़ाम करना होगा वो करेंगे। और ऑलरेडी एक प्रेयर मीटिंग भी इनके लिए, इनके ऑनर में रखी गई है, इनकी याद में रखी गई है, रिमेम्बरेंस में रखी गई है। और देखते हैं कि आगे कैसा रहेगा मामला। तो HYDERABAD ROUTINES इनके साथ बहुत अपनी CONDOLENCES शेयर करता है, उनके फैमिली के साथ भी शेयर करते हैं। हम लोग को बहुत दुख हुआ है कि ऐसा इंसिडेंट, ये अनफॉर्चुनेट है क्योंकि ये जो है अपने जगह पर हम सही जा रहे हैं और OPPOSITE DIRECTION से कोई आकर हमें मार देता है तो बहुत ज़्यादा दुख होता है ये सब चीज़ें सुनकर। हमारी दुआएं उनके साथ हैं, उनके फैमिली के साथ हैं और तमाम बच्चे जो लाइफ थ्रेटनिंग सिचुएशन में हैं, हम दुआ करते हैं कि वो जल्द से जल्द रिकवर हो जाए। अपनी दुआओं में ख़ास याद रखिएगा HYDERABAD ROUTINES को। अस्सलाम वालेकुम।